इस वीडियो में ब्रश की मदद से हम फ्लावर बनाएँगे। तो सबसे पहले ब्लैक कलर से आपको लाइंस बनानी है, पतली पतली लाइंस बनानी है इस तरह से, ताकि ये फूल है ना, फूल का पत्ता की तरह दिखे। इस तरह से बस पतली पतली लाइन बनानी है, ठीक है, और ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। इसके बाद ब्लैक में हल्का सा वाइट कलर मिक्स करना है आपको। पहले मैं दोनों साइड फ्लावर बना रही हूँ, तो इस साइड भी हम पतली पतली लाइंस बनाएंगे। उसके बाद ब्लैक में हल्का सा वाइट मिक्स करना है, लेकिन वाइट से ब्लैक कम होना चाहिए। तो किसी भी चीज़ में हल्का सा ब्लैक कलर निकालना है आपको। ब्रश में जो कलर है आप वही ले लो इस तरह से। उसके बाद ब्रश को धो करके वाइट कलर निकालना है। ऐसा नहीं कि इसी तरह आप डायरेक्ट कलर निकालोगे, पहले अच्छे से धो लेना ब्रश को, वरना वाइट कलर ख़राब हो जाएगा। और अगर आपको लगता है कि मैं कलर का यूज़ क्यों करती हूँ, मैं नेल पेंट का यूज़ क्यों नहीं करती, तो सबसे पहले तो ये बात जान लो कि अगर आप नेल पेंट का यूज़ करोगे तो हम जहाँ पानी इस्तेमाल कर रहे हैं ना बार बार, वहाँ आपको थिनर इस्तेमाल करना होगा, क्योंकि लिए नेल पेंट को आप जैसे ही पानी में डुबाओगे वो सूख जाएगा। इसीलिए कलर का इस्तेमाल करो सीखने के लिए। जब आप अच्छे से सीख जाओगे तो उतना थिनर बर्बाद करते रहना। हल्का सा वाइट कलर लिया है और इसको मिक्स किया है। अब देखो ये ब्लैक से अलग कलर बन गया, पूरा वाइट भी नहीं है लेकिन ब्लैक भी नहीं है। तो अब जब हम इससे पत्ते बनाएंगे ना तो ये पता लगेगा कि ये इसके ऊपर है, देखो। और ये बनने के बाद लुक भी अच्छा दे रहा है, ब्लैक और ये जो कॉम्बिनेशन है। फ़िलहाल तो इस कलर का नाम याद नहीं आ रहा मुझे। बस इस तरह से पतली लाइन बनानी है। अब चाहो तो इसमें आप कुछ और भी कर सकते हो, लाइक येलो, ब्लू, वाइट, किस, किसी भी कलर को आप आगे लगा सकते हो, लेकिन पहले ब्रश को धो लेना। कोई भी कलर लोगे ब्रश को धोना याद रखना, बहुत बार हड़बड़ी में ब्रश को धोना ही भूल जाते हैं। और चेक कर लेना कि कलर अच्छे से हटाए या नहीं, खास करके तब जब आप ब्लैक कलर इस्तेमाल करो। यहाँ लिया है मैंने हल्का सा ऑरेंज कलर और ऐसे हल्का हल्का इसे लगाया है। आप दूसरा कोई कलर भी ले सकते हो, वाइट भी ले सकते हो। बस इस तरह हल्का हल्का लगाना है दोनों साइड। और इसके बाद जो आपको ये फूल दिख रहा है गुलाब का, एक और नेल पेंट जो रखा हुआ है, हम वो बनाएंगे वो डिज़ाइन। ये काफ़ी इजी है, बहुत सिंपल है, बिगनर तो बहुत आसानी से बना लेंगे इसे। फ़िलहाल इस डिज़ाइन को देखो ये कैसा लग रहा है।
सिंपल है, इजी है, बिगनर तो बहुत आसानी से बना लेंगे, क्योंकि लिए हार्ड डिज़ाइन आप लोग बनाओगे नहीं शुरू शुरू में, तो इस तरह की डिज़ाइन ट्राई करो। इस तरह की डिज़ाइन बनाते बनाते ना आप जो मुश्किल मुश्किल डिज़ाइन है वो भी बनाना स्टार्ट कर दोगे और वो भी बहुत आसानी से बन जाएगा। तो इसमें ब्लैक कलर को लेना है और इस तरह से बनाना है। देखो इस तरह से बनाया है, ठीक है। इसी तरह छोटा बनाना है नाखून में। इस तरह से आप प्रैक्टिस कर सकते हो पेपर पे पहले। तो अब कलर लेते हैं। जैसे जैसे पत्ता दूर जाते जाएगा ना, जैसे फूल बड़ा होते जाएगा, उसी तरह इस लाइन को हमें मोटा करना है। जैसे अभी पत्ता इतना ही मोटा है, लेकिन इससे, इसके बाद जो दूसरा पत्ता बनाएंगे वो इससे ज़्यादा मोटा बनेगा। तो कलर को इस तरह करके फैलाना है और साइड साइड में पतला रखना है, ठीक है। इस तरह बनाना है और साइड में पतला रखना है, तो ये पत्ता लगेगा कि उठा हुआ है। देखो इस तरह से। और जैसे जैसे आप पत्ता आगे बढ़ाओगे ना, मतलब जैसे जैसे फूल बड़ा होते जाएगा, पत्ता बड़ा होते जाएगा और साइड साइड किनारे आपको पतला रखना है। अब वीडियो में ऐसे ही चला रही हूँ, कोई कट उट नहीं करने वाली, क्योंकि हो सकता है कुछ लोगों को कन्फ्यूज़न हो जाए। क्योंकि शुरू में जब मैं सीखती थी ना, तो इतना ही बताने के बाद जब वीडियो फास्ट कर दिया जाता था तो कहीं कहीं मुझे भी दिक्कत होती थी। इसीलिए मैं ऐसे ही छोड़ रही हूँ वीडियो को, देखना है देखो, या तो आप आगे बढ़ा के देख सकते हो। देखो जैसे पत्ता बन बढ़ते जा रहा है, फूल बड़ा हो रहा है, उससे पत्ता मोटा होते जा रहा है। तो पहले पतला पतला बनाना है, फिर उससे मोटा, उससे मोटा, है ना, मतलब उससे बड़ा पत्ता बनाना है, पहले वाले से बड़ा होना चाहिए। अब बीच में लाइंस ऐसी है, मतलब ज़्यादा पतली नहीं है, अभी मैंने करके दिखाया ना मोटा, उस तरह से। देखो ये पहले वाले से भी अब, मतलब इसका पहले जो बनाया है उससे भी ये बड़ा है। आप इतना भी छोड़ सकते हो, पूरा आपको भरने का ज़रूरत नहीं है नाखून को, आप इतना भी छोड़ सकते हो। छोटा फ्लावर बनेगा मगर ये भी देखो अच्छा दिख रहा है। या आप चाहो तो पूरे नाखून पे भी बना सकते हो। अभी देखो ये इतना भी अच्छा लग रहा है, है ना, लेकिन आप चाहो तो पूरे नाखून पे भी बना सकते हो। मैंने फ़िलहाल पूरे नाखून पे बनाया है, लेकिन इतना भी अच्छा लग रहा है। ये छोटा फ्लावर लगेगा, और अगर आप पूरे नाखून पे बनाते हो तो एक बड़ा फ्लावर लगेगा। देखो इतना भी करके छोड़ सकते हो, इतना भी अच्छा लग रहा है। पर एक दो और बनाते हैं, वो भी देख लो किस तरह का दिखता है, उससे पहले देख ही चुके हो। इतना देखने के बाद तो समझ में आ गया होगा, तो इसके आगे फास्ट कर देते हैं वीडियो को।